हेलो फ्रेंड्स, STUDY BOOM में आपका स्वागत है। और इस वीडियो में हम बात करेंगे जैसा कि बिहार दारोगा का जो 26 दिसंबर को एग्ज़ाम हुआ था उसका रिजल्ट आ गया है। तो 26/12/2021 को प्रीलिम्स का एग्ज़ाम हुआ था, कुल दो पालियों में हुआ था और जिसमें लगभग छः लाख आठ हज़ार सात सौ छत्तीस कैंडिडेट भाग लिए थे। तो उसी का प्रारंभिक परीक्षा हुआ था, दो पाली में हुआ था और उसी का रिजल्ट आया हुआ है। तो इसमें देख लें कि कट ऑफ बहुत कम रहा, जैसा कि अनुमान था कि कट ऑफ कम जाने वाला है, क्वेश्चन पेपर हार्ड था, तो कट ऑफ पिछले बार की तुलना में कम भी गया है। तो आप अपना रिजल्ट ज़रूर चेक कर लें। और इसमें हम सारे शिफ्ट का ये दिया हुआ है, वैकेंसी दिया हुआ है और कट ऑफ देख लें बहुत कम रहा जैसा कि अनुमान था। हमने भी इस पर एक्सपेक्टेड कट ऑफ का वीडियो बनाया था, लगभग वही है। जैसे मेल के लिए अगर जनरल कैंडिडेट का बात करें तो मात्र 123 मार्क्स प्री का कट ऑफ रहा है, जो कि बहुत कम रहा है पिछले बार की अपेक्षा में। वहीं ईडब्ल्यूएस के लिए 114 रहा है, बीसी के लिए 116 रहा है, ईबीसी के लिए 113, एससी कैटेगरी के लिए 101 और एसटी के लिए 110.8 मार्क्स रहा है। और ये श्रेणी परसेंटेज में दिया हुआ है। कुल 200 मार्क्स का एग्ज़ाम हुआ था, 200 में ये कट ऑफ जो ये सब मार्क्स हैं ये आउट ऑफ 200 है। तो अगर दो से भागा दें तो ये परसेंटेज मार्क्स कट ऑफ का आ जाएगा। और फ्रीडम फाइटर्स के लिए मात्र छियासठ नंबर अर्थात तैंतीस परसेंट कट ऑफ रहा। वहीं फीमेल कैटेगरी का अगर बात करें तो जनरल फीमेल जो थी 96.8 मार्क्स पे उनका प्रीलिम्स हो गया है। और ईडब्ल्यूएस के लिए फीमेल में 81.6 मार्क्स कट ऑफ रहा है, बीसी के लिए 84, ईबीसी के लिए 70, एससी के लिए 60, एसटी के लिए छिहत्तर दशमलव आठ और बीसी वोमेन के लिए सतहत्तर दशमलव चार। वहीं फ्रीडम फाइटर के लिए मेल कैंडिडेट हो या फीमेल कैंडिडेट दोनों का कट ऑफ छियासठ गया है अर्थात तैंतीस परसेंट ही गया है। तो 200 मार्क्स पे 200 मार्क्स का एग्जाम था, उस पर ये मेल कैटेगरी के लिए ये कट ऑफ रहा है, फीमेल के लिए ये कट ऑफ कट ऑफ रहा जो कि पिछले बार की तुलना में बहुत ही कम है। तो अगर आपने अभी तक रिजल्ट नहीं चेक किया है तो देख लें।